फिल्म विवा से बॉलिवुट में अपनी कलग छाप छोड़ने वाली एफ्रस अम्रितार राओ जी हां और आज हम उने के बारे में बात करने वाले हैं नवश्कार मैं हूँ आपकी होस्ट सुगंद और आज हम बात करेंगे विवा से और फिल्म मैं हूना से अपने हुसन के जलवे दिखाने वाली अपनी मासूमियत से लाखो लोगों को दिवाना बनाने वाली एक्टरस अम्रितार राओ के बारे में दरसल अम्रितार राउ पिष्टे काई सालों बाद एक बार फिर से उन्होंने बॉलिवूड में comeback किया फिल्म ठाकरे से उन्होंने एक बार फिर से धमाकेदार entry की है फिल्म बॉक्स आफिस पर काफी जादा सफल साबित हुई तो वहीं हाली में अमरितार राओ ने अपनी फिल्म की सस्सेश के बार मीडिया से काफी सारी बातशीत करी है तो फिर आईए डालते हैं अजराज केमार इस खास रिपोर्ट पर और देखते हैं कि अमरितार राओ ने क्या कुछ कहा है मीडिया से अपने एक्सपिरियंस को लेकर अपनी फिल्म को लेकर और साथ ही साथ अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर फिल्म विवास से बॉलिवूट में अपनी एक अलग चाप शोड़ने वाली आक्ट वरस अमरिता राओ पिछले काफी वक्त से बॉलिवूट से गायब हैं लेकिन आपको बता दे कि काफी सालों बार अमरिता राओ ने एक बार फिर बॉलिवूट में धमाकेदार एंट्री की फिल्म ठाकरे से और फिल्म ठाकरे में अमरिता राओ की आक्टिंग को दर्शकों ने काफी ज़्यादा पसंद किया अमरिता राओ की खुपसूरती उनकी मासूम्यत से हर कोई उनका देवाना है और फिल्म ठाकरे में उन्होंने मीनताय का किरदार निभा कर हर किसी को अपना देवाना बना दिया और वाकी बॉल्यवर्ट में उन्होंने जिस सरह से कमबैक किया वो वाकी काफी ज़ादा धमाकेदार था फिल्म की सकसेस के बार हाल ही में अमरिता राओ ने मीडिया से काफी सारी बातचीत करी है मीडिया से बाचीत के दुरा उन्होंने इसका एक्सपीरियंस अपनी पर्सनल लाइफ और हर एक चीज को लेकर काफी सारे किस्ते सुनौए और आखिरकार उन्होंने ये भी बताया कि वो वालोवर इंडस्ट्री से इतने सालों तक कहां गाया थी आई आप भी देखिये क्या कुछ खास रहा हमारे इस वीडियो में पहले से पता था कि ठाकरी जो है वो बालासाहिब जी के बारे में है not as much about the personal life of Meena Taai and Bala Saab but Meena Taai जो थी वो Bala Saab जी के जिंदगी में उनका जो वजूग था, उनकी जो मौजूद्गी थी, सहरा था वो बहुत बहुत ऐहम था यह मुझे पहले से ही Sanjay Raut sir, हमारी producer and of course निर्देशक अभीज़ पान से ने बताया था कि मतलब मातुश्री की जो actually जो मा साहिब थी उन्होंने जब Bala Saab ने अपनी political maharashtra के लोगों को service देया, मातुश्री के दर्वाजे खोले लिटरली, तो मा साहिब ने मातुश्री को सम्हाला, सु मेरे लिए यह बहुत ऐहम एक मौका था एक ऐसे औरत को परदे पर लाने के लिए जो हमेशा मेडिया के सामने आना पसंद ही किया उने, भी यह बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरे काम की तारीफ हो रही है, and specially the letter scene has been talked about. Okay, Mani Kanhli ka जैसे film सामने होने के बावजूर, वे इस वे वे एक मौका रही, और मैं बहुत रही है. और मैं सिदा सिदा मैं तो समझता हूँ, और धाल कंचना से परप्रवाटाइन हो यहाँ का मेहनत होता है? right now, हर फिल्म के पीझे बथी बहुत जादा महनत होती है and it's not only about the faces that you see in the front but there are many families, you have a lot of families and more of the family so I am so happy that both the films are doing well Maani Karenika is also doing well equally well and Þakre is also doing well both the films were about strong leaders who fought for their conviction मतलब उन्होंने देश के लोगों के लिए एक लड़ाई या जंग जीता है उन्होंने So I think I'm so happy that both the films are doing equally well एक खास सीन है ठाकरे में उसका बड़ा जिकर करा जा रहा है बड़ी तारीफ करे ज़िए जो लेटर वाला साब में अपनी पत्नी मांस आपको लिखा था उस सीन की बड़ी और ट्वीट भी दरे जा रहे हैं आपको लेकिए कि I assume people who are impressed upon the performance of yours क्या कहना चाहेंगी और भीको ताप खर रहेंगी आपको मैसमता कि इतना लोग पसंद करेंगे इसना रहेंगे वेल अचली वो सीन जो जो लेटर रीडिंग सीन है जो बाला साहिब जी का बत्र राता है मीनात ताई जी को और जो पढ़ती है और भाउक हो जाती है वो सीन जब मुझे अभीजीत पांट से ने सुनाया था तभ ही मुझे पता था कि यह सीन में बहुत दम है जब हम सीन को शूट कर रहे थे तो काफी सारी दिक्कते हुई फोकस गया और मैं कोशिश करती हूँ या पसंद करती हूँ कि एमोशनल सीन पहले ही शौट में ओक हो जाए बिकोज बार बार रोना और अपने आपको फ्रेश करना और फिर से रोना मुश्किल हो जाता है तो इस दिन थोड़ा सा अ थे क्नीकल से थे फिर झांद में तो आभी जीत सर ने बहुत्त सपोट्त जूट किया है दो कि अर् उसीन की बहुत अरी था द्रीफ हो ह्री ए कि अभी क्रिटिक्स ने भी उसीन को मेंशन किया है। जोजे कल के लेजंडरी अक्टर विस्वजीत जी ने इतना खुबसुरत ट्वीट भेजा है। और अब लॉट अगरी जार्ट जो है। नार्म प्रश्टिंगा प्रश्टिंगा? फिसके से रिवाध थे झाल जब लेड़ार तर के थाकरे, but I think the good part is that the film is a hit, it's been loved, Kangana's work is being loved and everybody's presence has been appreciated, so I'm sure everybody will benefit from the success of the film. I'm glad you can throw something like that. Well, actually, you know, a very good thing is that we live in a society today where being diplomatic is supposed to be not so much in trend, I guess, and it's not about trend, I guess it's not appreciated anymore, diplomacy is good to an extent, but people are gathering the courage to talk about experiences that can help others and use platforms strong such as the media to, you know, bring about issues that can really help others. So yes, I had mentioned in the course of my interviews that I had said that I replaced a film because some sugar daddy had picked up the phone and one of his relatives was cast instead of me, which is okay, that's fine with me, I didn't have any problem with that, but it was just that the director had to message me, or professionally communicate with me, because of whatever reasons, not this film, but maybe we'll approach you for the next film. But when the director didn't have any message or I didn't know, I didn't know, and it happens to me, so you know, the way they do it is a little disappointing and it hurts. Do you have responsible nepotism because of your absence since last 7 or 18 years? Do you have nepotism responsible for that? Well, I will not say that, it will be very unfair to say that, you know, I think talent is something that is very important to survive in the industry. Of course, there could be like some opportunities that you can miss out on because, you know, definitely star kids and the way they can promote themselves or they can network, actually network at another level, that's not comparable. I mean, you can't compare that, compare that to a rank outsider who comes with no connections, which is normal, actually. It's not, it's not their fault. I think the way I look at it is they are destined with that silver spoon or the golden spoon. We have to work harder, but eventually it's talent. Yeah. Thank you. Well, uh, film industry se hoon, obviously, uh, obviously, uh, mujhe lagta hai ki film, uh, uh, jab banti hai, toh it is a very unpredictable medium, you know. Kabhi-kabhi bhot achhi filme banti hai, public accept nahi karti hai. So, it is a risk for everybody who's involved with that project. So, uh, nevertheless, jab ticket ke prices kam hoote hai, ya phir koi, uh, GST, uh, applicable taxes, uh, kam hoote hai, toh it is a big relief for an industry because this is not a very secure industry. It comes with a, uh, you know, it is a very, um, um, obscure and a, uh, uh, yeah, it comes with a price, price point, price, sorry, it comes with a price tag to, uh, you know, uh, yeah, so. In fact, what do you want that? What do you want from the government in the budget? Do you want to degree the tax all year? The tax? Yeah, I mean, like I said, you know, like, uh, uh, tax ho, ya, mitla, yeh sare applicable taxes hai, it will definitely be in the favor because, uh, like I said, that we come from an industry where it's, it is not guaranteed that this film will earn so much of money. So, what you invest in terms of the principal amount, it's not guaranteed ki yeh humko benefit milega. So, agar taxes come hoote hai, toh humko uska fayda definitely hoota hai. Otherwise, it becomes like a very big deal for people to, uh, make such investments and it definitely, uh, affects the entertainment industry on the larger scale. So, thank you. Thank you. Thank you. Well, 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 aaj ke liye sirf itna hi, hummeh dee dijiji ijaazat, leki na balut sriduri, kai mazadar hot spicy, chattpattrayi khabros se, jude rhenne ke liye subscribe karna. Wilkul na bholi humare channel next deny news ko.